आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग worksheet number 22 के बारे में बात करने वाले हैं, जो पाठ नाम है नादान दोस्त, हिंदी विषय, ठीक है, कक्षा छः की है। आज की तिथि क्या इक्कीस नौ दो हज़ार इक्कीस है बेटा। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस कार्यपत्रिका को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट हो चुका है और उसका जो गिफ्ट है वो भी पार्सल हो चुका है। इसके पहले के वीक के जितने भी विनर्स हैं उन सभी का गिफ्ट उन तक पहुँच चुका है और उसकी वीडियो भी हमने पब्लिश की हुई है। और इसके बाद बच्चों एक बात और बताऊं कि इस वीक के विनर का अनाउंसमेंट संडे को होगा, कॉन्टेस्ट में है। अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। आइए देखते हैं इसमें क्या बोला गया। इसमें बोला गया है, प्यारे बच्चों, पिछली कार्यपत्रिका पे हमने लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखी गई कहानी नादान दोस्त के बारे में पढ़ा और जाना कि केशव और श्यामा के घर में करनिस पर एक चिड़िया ने अंडा दिया है। उनके अंडे को देखकर दोनों को किसी और चीज़ की सूध ना रही थी। चलिए आगे जानते हैं कि केशव और श्यामा चिड़िया के बच्चों के लिए क्या क्या करते हैं। तो श्यामा, भैया बच्चों को धूप ना लगती होगी? तो श्यामा ने केशव ने बोला, ठीक है, श्यामा बोली बच्चों को क्या भैया धूप नहीं लगती है? तो केशव बोला, ध्यान, केशव का ध्यान इस तकलीफ की तरफ नहीं गया था, यानी कि केशव ने पहले इस बात को बेटा नहीं सोचा था। उसके बाद क्या है, बोला ज़रूर तकलीफ हो रही होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़प तड़पते होंगे, ऊपर छाया भी तो नहीं है। तो उसने बोला कि तकलीफ़ तो होती होगी, वो बेचारे एक तो प्यास से तड़पते होंगे और दूसरी छाया भी तो नहीं है। आखिरी में फैसला यह हुआ कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। यानी दोनों भाई बहनों ने मिलकर फैसला किया कि गोड़ जो घोंसला है उस घोंसले के ऊपर क्या करना है, छत बना देनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ बेटा, पानी के प्याले और थोड़े चावल रख देने का प्रस्ताव भी जो है स्वीकृत हुआ। यानी दोनों के बीच में यह बात भी हुई कि पानी का एक प्याला और थोड़े से चावल भी हम लोग इस घोंसले के पास में क्या कर देंगे, रख देंगे। दोनों बच्चे बड़े चाव से काम में लग गए। श्यामा जो है अपनी माँ की आंखों से बचकर मटके से चावल निकाल लाई। केशव ने पत्थर के प्याले का तेल चुपके से ज़मीन में गिरा दिया और खूब साफ करके पानी भर लाया। यानी कि जो श्यामा थी वो चावल लेकर आई और केशव क्या है, प्याला लेकर आया। अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से आए, यानी अब इनके दिमाग में आया कि छत बनाने के लिए कपड़ा कहाँ से आएगा। फिर बगैर लकड़ी या छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे और छड़ियाँ खड़ी कैसे होंगी। केशव बड़ी देर तक जो है इस उधेड़ बुन में रहा। आखिरी में उसने मुश्किल का जो है हल निकाल लिया और बोला कि जाकर कूड़ेदान फेंकने वाला जो टोकरी है उठा लाओ।
अम्मा को, अम्मा जी को ना दिखाई देना चाहिए। तो आगे देखो बेटा क्या बोला गया है, केशव का ध्यान किस तकलीफ पर ना गया था? तो धूप पर नहीं गया था। चिड़िया के बच्चों की तकलीफ दूर करने के लिए क्या फैसला हुआ? छत बनाने का फैसला हुआ। आगे क्या है, माँ की आँखों, आँख से बचकर केशव और श्यामा कौन से काम किए? तो कौन से काम किए, चलिए मैं आपको लिख कर दिखाता हूँ। तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? माँ की आंखों से बचकर केशव ने मट्टी के प्याले को साफ किया और श्यामा ने मटके से चावल निकाल कर आ गई। ठीक है, और श्यामा जो है चावल निकाल कर आ गई। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, केशव बड़ी देर तक क्या है, किस उघेड़ वन में रहा? तो चलिए मैं इसका उत्तर जो है आपको लिख कर दिखाता हूँ। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों, आप लिखो, केशव बड़ी देर तक यह सोचता रहा कि वह छत के लिए कपड़ा कहाँ से लाएगा और कपड़े लगाने के लिए छड़ी कहाँ लगाएगा। ठीक है, तो ये क्या है, इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलो देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बच्चों आगे आपको दिया गया है दो पर्यायवाची शब्द आपको लिखने हैं, जैसे घर हो गया, पानी हो गया, आँख, माँ और कपड़े के जो हैं दो दो पर्यायवाची आपको लिखने हैं। तो चलिए मैं इनको लिखकर आपको दिखाता हूँ। तो बेटा घर का क्या हो जाएगा, घर का पर्यायवाची लिखो एक गृह, ठीक है, दूसरा लिखो निवास। पानी का क्या हो जाएगा, पानी का बेटा आप लिखो, ठीक है, जल, ठीक है, और लिखो नीर, ठीक है, नीर। तो बच्चों आँख का क्या हो जाएगा, आँख का लिखो नेत्र, क्या लिखोगे, नेत्र और नयन, ठीक है। इसके बाद क्या है, माँ का, माँ का हो जाएगा, तो बेटा माँ का लिख लो आप, तो बेटा माँ का पर्यायवाची आप लिख लो, ठीक है, माता, और एक हो गया जननी, ठीक है। इसके बाद कपड़े का क्या हो जाएगा, कपड़े का हो जाएगा वस्त्र, ठीक है, क्या हो जाएगा, वस्त्र, वस्त्र लिख लो, और एक होता है चीर, ठीक है, क्या, चीर। इसके बाद बेटा आपको गतिविधि दी गई है, अगर आप केशव और श्यामा की जगह होते तो चिड़िया के बच्चों के लिए क्या करते। तो चलिए मैं इसका उत्तर जो है आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर आप लिख लो, अगर मैं केशव और श्यामा, ठीक है, ये गलत लिखा है, यहाँ लिख लेना बेटा श्यामा, ठीक है, श्यामा की जगह होता तो मैं चिड़िया के बच्चों के लिए, ठीक है, तो मैं चिड़िया के बच्चों के लिए खाने के लिए कुछ दाने और रहने के लिए एक छोटा सा लकड़ी का घर बनाता। ठीक है, पानी और खाने के लिए कुछ दाने और रहने के लिए लकड़ी का घर क्या है बनवाता। चलो आगे देखते हैं बच्चों क्या दिया गया है। तो बच्चों आगे आपकी worksheet होती है यहीं समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है कमेंट कर कर क्या है कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना और कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश भी करना बच्चों। ठीक है, धन्यवाद बच्चों।